Hey guys, welcome back to Learn with Rajani. Friends, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। काफ़ी स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे कि मैम high court LDC का जो वर्क है वो आप हमें बताइए, आपने 5 साल में क्या क्या काम किया है कोर्ट में रहते हुए, वो सारी चीज़ें हमारे साथ शेयर कीजिए। तो आज की वीडियो में हम हाई कोर्ट LDC की Work Profile के ऊपर बात करने वाले हैं। LDC के क्या क्या काम होते हैं, किस किस तरह से काम करवाए जाते हैं, सारी चीज़ें आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। जाहिर सी बात है आपका पूछना सही है कि क्या काम होता है, क्योंकि जब भी हम किसी फील्ड में करियर बना रहे होते हैं तो हमारे अंदर एक क्यूरियोसिटी होती है उस चीज़ के बारे में जानने की या फिर उस जॉब के बारे में जानने की कि जब मैं ये बन जाऊंगा या फिर मैं बन जाऊंगी तो मुझे क्या क्या काम करना पड़ेगा। तो ये चीज़ें हम उसी से पूछते हैं जो ऑलरेडी उस फील्ड में है। आज की वीडियो में मैं आपको जो भी चीज़ें बताऊंगी वो मैं नहीं बोलूँगी, मैंने लगभग 5 साल में जुडिशियरी में जो कुछ देखा है, जो कुछ सीखा है, उसके बेस पे ही मैं आपको LDC की Work Profile बताने वाली हूँ। तो टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, स्टार्ट करते हैं हमारे आज के टॉपिक को, work profile of high court LDC। देखिए, मैं एक थोड़ा सा मजाक कर लेती हूँ कि जब कोई माँ बाप अपने बेटे के लिए बहू ढूंढते हैं, ठीक है, बहू ढूंढते हैं तो हर माँ बाप की ये इच्छा होती है कि यार हम हमारे बेटे के लिए सर्वगुण संपन्न लड़की ढूंढेंगे, हमें तो सर्वगुण संपन्न बहू चाहिए जो सुंदर भी हो, काम में भी माहिर हो, सारी चीज़ों में एक्टिव हो, ऐसी बहू हमें चाहिए। तो हाई कोर्ट भी ऐसे LDC ढूंढता है जो सर्वगुण संपन्न हो, यानी जिसको बाकी सारे काम भी आते हो, जिसको कंप्यूटर भी बहुत अच्छे से आते हो, जिसको टाइपिंग भी बहुत अच्छे से आती हो। यानी हाई कोर्ट LDC को सर्वगुण संपन्न होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, अब आप जुडिशियरी का हिस्सा बनेंगे। देखिए, जुडिशियरी की जो जॉब है बहुत ज़्यादा रेस्पॉन्सिबिलिटी की है और मैं तो बहुत लकी मानती हूँ खुद को कि मैंने जुडिशियरी में अपना 5 साल का टाइम निकाला है। अच्छा, कई स्टूडेंट्स मुझसे बार बार पूछ रहे हैं कि मैम आपका स्टेनोग्राफर में सिलेक्शन हो गया तो आपने ज्वाइन कर लिया क्या? अभी तक मैंने ज्वाइन नहीं किया है, अभी तक मैं जुडिशियरी सर्विस में ही हूँ। बहुत जल्दी मैं उसको ज्वाइन कर लूँगी। ज्वाइन कब करूँगी वो भी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूँगी। तो अभी मैं जुडिशियरी का पार्ट हूँ और मैं खुद को बहुत ज़्यादा लकी मानती हूँ कि बहुत छोटा सा रोल, लेकिन हाँ एक इम्पोर्टेंट रोल मुझे निभाने को मिल रहा है डेली बेसिस पे। कई लोग लोगों के माइंड में निगेटिविटी भी है जुडिशरी को लेके कि यार कोर्ट में तो बहुत ज़्यादा काम होता है, बहुत ज़्यादा वर्कलोड होता है, आदमी पर्सनल लाइफ को टाइम नहीं दे पाता और सारी चीज़ें। देखिए, काम तो है, क्योंकि जितने ज़्यादा केसेस बढ़ेंगे उतना ही लोड होगा कोर्ट्स पे। तो मैं ये नहीं कहूँगी कि काम नहीं है, ठीक है, काम तो है, काम तो अदर डिपार्टमेंट्स में भी है, लेकिन हाँ इतना कह सकते हैं कि जुडिशरी में बाकी डिपार्टमेंट्स के अकॉर्डिंग थोड़ा सा ज़्यादा काम होता है। काम की बात करूं, LDC, जिस तरह से पोस्ट का नाम है LDC, तो LDC एक क्लरिकल लेवल की जॉब है, तो काम भी आपको सारे करने होंगे क्लरिकल लेवल के। डिपेंड करता है कि आप किस जगह पोस्टेड हैं। देखिए, अलग अलग जगह पोस्टेड होते हैं तो अलग अलग ही काम होते हैं। मान लो आप किसी कोर्ट में पोस्टेड नहीं हो, मान लो आप नकल सेक्शन में पोस्टेड हो। अगर आप नकल सेक्शन में पोस्टेड हो तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, नकल सेक्शन से रिलेटेड काम करने पड़ेंगे। जिस तरह से नकल की जो एप्लीकेशंस लगती हैं उनको चढ़ाना, उनको कोर्ट्स में भिजवाना, तो नकल से रिलेटेड सारे काम आपको करने होंगे। अगर आप अकाउंट सेक्शन में पोस्टेड हैं तो सैलरी बिल बनाना या बाकी बिल बनाना या और भी अकाउंट्स के सारे काम देखना, ये काम आपको करने पड़ेंगे। अगर आप रिकॉर्ड सेक्शन में पोस्टेड हैं तो रिकॉर्ड सेक्शन से रिलेटेड आपको काम करने पड़ेंगे। तो जो लोग अलग अलग सेक्शन में पोस्टेड होंगे उनके अलग अलग काम होंगे। अब बात करती हूँ कि जो लोग कोर्ट्स में पोस्टेड होते हैं, जैसे मेरी अभी पोस्टिंग कोर्ट में है, किसी सेक्शन में नहीं है, तो जो लोग कोर्ट में पोस्टेड होते हैं उनके क्या क्या काम होते हैं बेसिक, ठीक है, मोस्टली क्या क्या काम होते हैं उन पे हम चर्चा करेंगे। तो जो LDC होते हैं, पहले तो सभी स्टूडेंट, कई स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन था कि एक कोर्ट में एक ही LDC होता है क्या? एक कोर्ट में एक LDC नहीं होता है, एक कोर्ट में 2 या 3 LDC होते हैं, कई बार 2 LDC और एक UDC भी होता है, ठीक है। तो एक कोर्ट में एक LDC नहीं होता है। LDC के काम क्या क्या होते हैं? तो LDC के काम, मेन काम होता है जो कोर्ट की जो फाइल्स हैं, जो केसेस हैं, जो फाइल्स हैं उनको अच्छे से मेंटेन करना, उनका संधारण करना, ठीक है, फाइल्स का। ये है हम LDCs का मेन काम। अब उन फाइल्स से रिलेटेड जितने भी काम होंगे, उन फाइल्स से रिलेटेड जितने भी काम होंगे वो LDC के ही होंगे।
जैसे कि काम क्या क्या है, बेसिकली एक कोर्ट में डेली जो केसेस होते हैं, जैसे मान लो आज डेट है 29 अक्टूबर, ठीक है, 29 अक्टूबर में जो जो केस होते हैं उन केसेस की सारी फाइल्स को निकाल लेना, उनकी लिस्ट बनाना, ठीक है, उनको निकाल कर फिर कोर्ट में भेजना। उसके बाद उन फाइलों में जो काम होता है, काम होने के बाद वो फाइलें वापस आती हैं, कौन सी फाइल में क्या काम हुआ है वो देखना, ऑर्डर शीट पे जो भी ऑर्डर हुआ है उस ऑर्डर की पालना करना। कई बार ऑर्डर शीट में आता है कि उसको लेटर भेजो, ये तहरीर बनाओ, अरेस्ट वारंट निकालो, सम्मन निकालो, बेलेबल वारंट निकालो। तो ऑर्डर शीट में जो भी ऑर्डर हुआ है उसकी पालना LDC को करनी होती है। उसके बाद वो जो फाइल्स जिनमें काम हुआ है उनको उनकी पर्टिकुलर डेट्स में रखना होता है, ठीक है। पर्टिकुलर डेट्स में रखने के बाद उन फाइल्स में जो भी डॉक्यूमेंट्स लगे हैं उनको सिस्टमेटिकली फाइल में लगाना होता है, फाइल में शामिल करना होता है। अगर फाइल्स को अच्छे से मेंटेन करके रहना होता है, क्योंकि जितने भी फाइल्स हैं कोर्ट की वो सारी LDCs की रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं, तो उन फाइल्स को अच्छे से मेंटेन करने की जिम्मेदारी होती है LDC की। ओके, इसके अलावा और भी बहुत सारे काम होते हैं। जितने भी रजिस्टर्स होते हैं, रजिस्टर्स को मेंटेन करने का काम भी LDC का ही होता है। इसके अलावा कंप्यूटर से रिलेटेड काम भी होते हैं, जैसे कि डेली की जो भी पेशीज़ हैं, डेली की जो भी फाइल्स हैं उनमें नेक्स्ट डेट क्या गई है वो भी LDC करते हैं। कोई भी लेटर बनाना होता है वो भी LDC करते हैं। इसके अलावा कोई भी तहरीर बनी है कोर्ट की वो भी LDC बनाते हैं। मेन काम ये भी है कंप्यूटर से, जैसे आपका टाइपिंग टेस्ट होगा तो आपका टाइपिंग टेस्ट क्यों लिया जा रहा है? आपका टाइपिंग टेस्ट इसलिए लिया जा रहा है कि आपकी स्पीड अच्छी हो, तो जब कोर्ट में एविडेंस हो, जब किसी के बयान लिए जाएं, तो जब वो बोल रहा हो तो आप खटाखट उसको टाइप करो। स्पीड टेस्ट तभी लिया जाता है। तो एविडेंस आपको रिकॉर्ड करने होते हैं कंप्यूटर पे। कई बार जैसे मान लो कोई टेक्निकल एरर आ जाती है तो कई लोग हाथ से भी रिकॉर्ड कर लेते हैं, लेकिन अब हाथ से रिकॉर्ड नहीं किया जाता है। एविडेंस जो होते हैं वो कंप्यूटर से ही रिकॉर्ड किए जाते हैं। इसके अलावा वारंट इशू करने होते हैं। इसके साथ ही आपके जो ऑफिसर हैं, आपके कोर्ट के जो ऑफिसर हैं, उनके अकॉर्डिंग आपको काम करना होता है, वो जो भी आपको काम दें। तो मैंने एक छोटा सा मजाक किया था कि सर्वगुण संपन्न बहू, तो हाँ, LDC से सभी ये उम्मीदें लगाते हैं कि इसको सारा काम आना चाहिए, और आपको सीखना ही होता है क्योंकि हम ऑलराउंडर होते हैं।
मान लीजिए कई बार ऐसा होता है कि कोर्ट में रीडर जो हैं वो एब्सेंट होते हैं, तो उनकी एब्सेंस में आपको रीडरशिप भी करनी होती है। अब आप कहोगे कि मैम एक कोर्ट में 2 या 3 LDC होते हैं, उनका वर्क डिवाइड कैसे होता है? उनका वर्क डिवाइड आपके ऑफिसर के अकॉर्डिंग होता है, आपके ऑफिसर करते हैं। अब आपका ये क्वेश्चन होगा कि अगर मान लो मुझे ये काम नहीं समझ में आ रहा है या मुझसे ये काम अच्छे से नहीं हो रहा है तो मैं क्या करूं? आपसे अगर कोई काम समझ में नहीं आ रहा है तो आप पूछ सकते हो, या फिर आप रिक्वेस्ट करके उसको चेंज भी करवा सकते हैं कि सर मेरे ये नहीं आ रहा है, मैं ये कर सकता हूँ, तो वो भी इजी वे में हो जाता है। लेकिन आपको सारा काम बहुत ही रेस्पॉन्सिबिलिटी से करना होता है, क्योंकि यहाँ पर गलती की गुंजाइश नहीं होती है। ऑब्वियसली लोग यहाँ पर न्याय के लिए आते हैं, न्याय के लिए आते हैं तो हमें पूरा अटेंटिव मूड में रहकर, अपना काम करना होता है। इसके अलावा और कामों की बात करें तो जो भी लेटर डिस्पैच होते हैं तो रिसीव और डिस्पैच का काम भी LDC का ही होता है। इसके अलावा सारे वारंट और रिहाई तहरीर वो भी LDC ही बनाते हैं। इस तरह से ये मेन मेन काम हैं जो मैंने आपको बताए हैं LDC के। इसके अलावा भी और बहुत सारे काम होते हैं और जो भी आपके ऑफिसर होते हैं उनके अकॉर्डिंग आपको काम करना होता है। जो भी वो आपको ऑर्डर देते हैं कि आपको ये करना है, आपको वो करना होता है। कई स्टूडेंट्स ये भी पूछ रहे थे कि मैम रीडर कौन होता है, रीडर की भी सीधी भर्ती होती है क्या? रीडर की सीधी भर्ती नहीं होती है। LDC जो होते हैं उन्हीं का प्रमोशन होने के बाद वो रीडर ग्रेड थर्ड बनते हैं या फिर वो UDC बनते हैं। रीडर ग्रेड थर्ड और UDC equivalent हैं। प्रमोशन की बात करें तो प्रमोशन पे भी मैं आपको एक अलग से वीडियो बना के पूरा बताऊंगी। सिर्फ मैं चीज़ें ये क्लियर करती हूँ कि LDC, JA, JJA इनमें क्या डिफरेंस है। देखो, सबके घर अलग अलग होते हैं। किसी के घर में बहू को डॉटर इन लॉ बोला जाता है, किसी के घर में उसको बहू रानी बोला जाता है, किसी के घर में बहू, किसी को घर मतलब अलग अलग नाम बोलते हैं, किसी के घर में छोटी बहू। इस तरह से एक ही चीज़ को अलग अलग नामों से बोला जाता है। वैसे ही LDC को अलग अलग नामों से बोला जाता है। डिपेंड करता है कि आप किस जगह पोस्टेड हो, ठीक है, डिपेंड करता है आप किस जगह पोस्टेड हो, उसी तरह से आपको अलग अलग नामों से बोला जाता है। बाकी LDC ही होता है, ग्रेड पे दोनों का सेम होता है सबका, JA, JJA और LDC सबका ग्रेड पे सेम होता है। तो आपको इस उलझन में नहीं जाना है कि इनमें कोई डिफरेंस होता है क्या, ठीक है। नाम अलग अलग हैं लेकिन पोस्ट एक ही है, आप तो इतना ध्यान में रखिए।
बाकी जो और जो वर्क्स की हम बात करें LDC की, तो ये डिपेंड करता है आप कौन सी जगह पोस्टेड हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको काम करना पड़ता है। अब कई स्टूडेंट्स के कमेंट्स आएंगे कि मैम आप इनमें से कौन सा काम करते हो। देखिए, मैंने इनमें से सारे काम किए हुए हैं। डिपेंड करता है कि कब आपको कौन सा काम मिल जाए, आपको वही करना होता है। पूरी ईमानदारी के साथ आप काम कीजिए, आपके कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप ऑनेस्टली काम कर रहे हो, तो छोटी मोटी अगर गलती भी हो जाती है वो भी माफ़ कर दी जाती है, ऑनेस्टली कर रहे हो तो। अगर जानबूझ के कोई गलती करते हो तो फिर उसमें माफ़ी की गुंजाइश नहीं होती है। तो मैं यही चाहती हूँ कि जल्द से जल्द आपका एग्ज़ाम हो, आप सिलेक्शन लें और फटाफट आप जुडिशरी का हिस्सा बने। और ये जो भी आज मैंने आपको वर्क बताए हैं, जो भी LDC के, उनको आप करना स्टार्ट करें। आपका जो करियर आपने देखा है हाई कोर्ट LDC में, वो जल्दी ही पूरा हो, यही मेरी आशा है। भगवान से मैं यही प्रार्थना करती हूँ। आज के लिए इतना ही। I hope आपको मेरा ये जो एक्सपीरियंस है LDC का, जो मैंने आपसे शेयर किया है Work Profile को लेकर, वो पसंद आया होगा। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप Learn With Rajani पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही।